नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की LATEST NEWS मिलती रहती है। तो आज हम DIXON TECHNOLOGIES की बात करने जा रहे हैं। आप जानते हैं कि लास्ट वन ईयर में ज़बरदस्त कंपनी रही है जहां पर बहुत ही अच्छे रिटर्न्स दे दिए हैं एंड बिजनेस भी साथ में ग्रो हुआ है। तो यहाँ से अब इन्वेस्टर जानना चाह रहे हैं कि स्टॉक में ऊपर कितना रूम बचा है जाने का एंड मोर इंपॉर्टेंटली क्या ये वन टाइम रैली है या फिर आगे अगर कोई बड़ी करेक्शन आती है फिर भी स्टॉक ऊपर की तरफ रैली जारी रखेगा। तो वो जानने के लिए हमें कंपनी के लॉन्ग टर्म गोल्स देखने होंगे एंड जिस सेक्टर में कंपनी डील करती है देखना होगा वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज कैसी प्रेजेंट है। तो ये सब एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे आज हम इस वीडियो में एंड लास्ट में देखेंगे कि इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बोलना चाहूँगा जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको स्टॉक मार्केट की LATEST NEWS एनालिसिस मिलता रहे। तो DIXON TECHNOLOGIES 3960 पर बंद हुआ है, 3.87 की गिरावट लास्ट वीक आप देखेंगे फ्राइडे को हुई थी और यहाँ पर काफ़ी मिड कैप स्टॉक्स में हमें गिरावट मिली थी। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म का देखेंगे तो देख सकते हैं कि एक साल में हज़ार से नीचे चलता रहा स्टॉक और यहाँ पर बीच में स्टॉक स्प्लिट भी आया था, इसलिए आपको एडजस्टेड प्राइस दिख रहा है, वरना बीच में स्टॉक 20,000 तक पहुंच गया था, जहां से स्प्लिट होने के बाद ये प्राइस एडजस्ट किया गया है। पर रिटर्न आप देखें वन ईयर के 367% का एंड मैक्सिमम टाइम फ्रेम का देखें, आप जानते हैं फिलहाल ही कंपनी का आईपीओ आया था तो कंपनी 531 से देख सकते हैं आप लगभग 644% के अच्छे खासे रिटर्न्स देखने को मिल गए हैं, जहां पर मेनली रिटर्न्स 2020 कोविड क्रैश के बाद आए हैं। तो आईपीओ होल्डर्स को तो ऑलरेडी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है एंड काफ़ी लोग इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाह रहे हैं। कंपनी को जिस चीज़ से फ़ायदा मिला पिछले एक साल में आप जानते हैं वो है पीएलआई स्कीम। तो गवर्नमेंट की तरफ से पीएलआई स्कीम बताई गई थी, इसका मेन ऑब्जेक्टिव था कि जो मैन्युफैक्चरिंग है अलग अलग कंपोनेंट्स की, सिर्फ हार्डवेयर की नहीं, अलग अलग चीज़ों की, इलेक्ट्रॉनिक्स की, वो इंडिया में होनी चाहिए, जिससे एक इकोसिस्टम बनाया जाए जहां पर कंप्लीट कंपोनेंट्स यानी सारे कंपोनेंट्स इंडिया में बने अलग अलग चीज़ों के, जिससे इंडिया एक तरीके का मैन्युफैक्चरिंग हब बन जाए और इंडिया ग्लोबल सप्लाई चेन्स का एक बड़ा प्लेयर बन जाए। तो उसी चीज़ का फ़ायदा हुआ। लास्ट टाइम जो सबसे पहले न्यूज़ आई थी वो आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ने एयर कंडीशनर एंड एलईडीज़ के लिए पीएलआई स्कीम अप्रूव की थी। वहाँ पर काफ़ी स्टॉक्स जैसे डिक्सन, एम्बर एंटरप्राइजेस ऐसे स्टॉक ऊपर की तरफ काफ़ी भागे थे एंड उसके बाद फिलहाल अब लेटेस्ट एक न्यूज़ आई है पीएलआई स्कीम को लेकर एक्सटेंशन के लिए, तो आगे डिस्कस करेंगे। अगर कंपनी का हम revenue breakup and product breakup देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी का जो मेजर सेगमेंट रेवेन्यू है कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स से आता है 48% एंड सिक्योरिटी सिस्टम से सिर्फ 5%, मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग से 12%, mobile phone component manufacturing, home appliances से 9% एंड लाइटिंग प्रोडक्ट से 26%। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि consumer electronics and lighting products एक मेजर रेवेन्यू का पार्ट है कंपनी का। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें तो वहां पर आप देख रहे हैं परसेंटेज अलग है, यानी कंपनी का लाइटिंग प्रोडक्ट से ज़्यादा प्रॉफिट आता है 43.6%। तो 26% रेवेन्यू ब्रेकअप होने के बावजूद यहाँ पर अच्छे मार्जिन हमें नजर आते दिख रहे हैं, जिससे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट लाइटिंग प्रोडक्ट से 43.6% आता है। कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स 48% रेवेन्यू, लेकिन प्रॉफिट में 22.8%। तो यहाँ पर मार्जिन उतने नहीं जितने लाइटिंग प्रोडक्ट्स के हैं। एंड बाकी आप देख सकते हैं होम अप्लायंसेज से 20.8, मोबाइल फोन से 8.9 एंड रिवर्स लॉजिस्टिक्स से 3% का रेवेन्यू हमें दिखाई दे रहा है। तो इनमें जो मेन प्रोडक्ट है, जो मेजर प्रोडक्ट है, आप देख सकते हैं LED TV 54%, LED bulb 24%, washing machine 11% and other 11% हमें दिखाई दे रहा है। कॉम्पिटिटर्स एंड कस्टमर्स की बात करें तो आप देखिए अलग अलग सेगमेंट है, तो कॉम्पिटिटर्स तो बहुत प्रेजेंट है कंपनी के, लाइट्स में, वॉशिंग मशीन में अलग, टेलीविजन में अलग, एलईडी लाइट्स में अलग, यहाँ पर अलग अलग तरीके के कंपनी के पास कॉम्पिटिटर्स प्रेजेंट है। कस्टमर्स की बात करें तो आप देख सकते हैं बड़ी बड़ी कंपनी जैसे Anchor Electricals, Carbon, Haier, Panasonic, Bajaj Auto, Godrej Industries, Reliance Industries, Intex, Philips, Gionee. तो ये मेजर कस्टमर्स हैं कंपनी के जिनको कंपनी अपने प्रोडक्ट सप्लाई करता है, जहां से कंपनी का रेवेन्यू आता है। तो यहाँ हमने देखा कि ओवरऑल बिजनेस क्या है कंपनी का, कौन से सेगमेंट्स इंपॉर्टेंट रहते हैं। एंड आप जानते हैं कि ये जो सेगमेंट्स बनते हैं, जो कंपनी के प्रोडक्ट्स बनते हैं, उनके लिए कुछ रॉ मटेरियल चाहिए होते हैं। तो यहाँ पर जो कॉमन रॉ मटेरियल है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के लिए वो है copper, lithium, tin, silver, gold, nickel and aluminium. तो हाल ही में पिछले एक साल में हमने क्या देखा, कमोडिटी मार्केट में एक तेज़ी देखने को मिली है हमें, और उसकी वजह से कमोडिटी के स्टॉक्स हैं वो तो ऊपर भागे हैं, पर वहाँ पर कमोडिटी प्राइसेस ऊपर भागने की वजह से, प्राइस हाइक की वजह से भागे हैं। तो ऐसे में इन कंपनीज को रॉ मटेरियल महंगे भी मिलेंगे, यानी जो कंपनीज का मार्जिन है वो कम हो सकता है। तो इस बात पर आप ज़रूर ध्यान रखें, हर साल कमोडिटी साइकिल आते हैं, कई बार कुछ सालों की साइकिल आते हैं जहाँ पर बुल मार्केट चलता है, कुछ सालों के लिए बेयर मार्केट चलता है। तो ये बातों पर आपको फोकस रहना चाहिए। तो आईटी हार्डवेयर से भी रिलेटेड एक न्यूज़ आई। तो आप जानते हैं आईटी हार्डवेयर एक बड़ा सेगमेंट है एंड जब लॉकडाउन जैसी सिचुएशन में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए हैं आईटी प्रोडक्ट्स, कंप्यूटर्स, फोन्स, तो यहाँ पर इनकी ज़रूरत काफ़ी ज़्यादा पड़ती है कम्युनिकेशन करने के लिए, अपने काम को स्मूथली करने के लिए। तो इनमें ही Dell and 18 other companies ने अप्लाई किया है पीएलआई के लिए आईटी हार्डवेयर, वो उसमें एक कंपनी है DIXON TECHNOLOGIES. आगे देखें तो देख सकते हैं आप 19 कंपनीज ने अप्लाई किया है गवर्नमेंट की production link incentive PLI scheme के लिए IT hardware manufacturing in India में। और यहाँ पर गवर्नमेंट ने मार्च में अनाउंस की थी ये स्कीम, और ये सिमिलर है जो लास्ट ईयर भी अनाउंस हुई थी मोबाइल फोन्स के लिए, तो लगभग वैसी ही कुछ है इस बार आईटी हार्डवेयर हमें दिखाई दे रहे हैं। तो एप्लीकेंट्स की बात करें उनमें 15 डोमेस्टिक कंपनीज हैं, 4 ग्लोबल फर्म्स हैं। तो मेजर आप देखेंगे डोमेस्टिक कंपनीज है, नाम अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको DIXON TECHNOLOGIES का भी दिख रहा होगा। अदर कंपनी आप देखें लावा, माइक्रोमैक्स, सिरमा टेक्नोलॉजीज, न्यूलिंक इलेक्ट्रॉनिक्स, तो ऐसे नाम आपको काफ़ी दिख जाएंगे। आप वीडियो पॉज करके सभी नाम देख सकते हैं। पर मेन मोटिव ये है कि जो इंटरेस्ट है वो कंपोनेंट्स बनाना आईटी हार्डवेयर के, जिनमें laptop, tablets and all in one personal computers and also servers, ये सब इंक्लूडेड है। एंड अब जब डिमांड बढ़ रही है एंड लॉन्ग टर्म में भी हमने देखा है कि पिछले 20 से 30 साल में कितना बड़ा एक मार्केट शेयर ले लिया है लाइफ में एंड बिजनेस में आईटी हार्डवेयर्स ने। तो यहाँ पर अगर कोई कंपनी ये पीएलआई स्कीम को लेकर प्रॉफिट लेती है तो आप जानते हैं बिजनेस में बड़ा फेरबदल हो सकता है और उसमें DIXON TECHNOLOGIES भी शामिल है। तो यहाँ पर देखते हैं रिजल्ट आते हैं फिलहाल पीएलआई स्कीम के। तो गवर्नमेंट के एस्टिमेट से देखें तो कंपनीज जो एलिजिबल है इस स्कीम के लिए वो आईटी हार्डवेयर प्रोड्यूस करेंगी 1.6 ट्रिलियन के अगले चार साल में, यानी इतना रेवेन्यू आ सकता है उन कंपनीज का ओवरऑल अगले चार साल में 1.6 ट्रिलियन यानी एक लाख साठ हज़ार करोड़। और इसमें से एक्सपोर्ट्स अकाउंट करेंगे 37 परसेंट यानी लगभग 60,000 करोड़ के आसपास। जैसे ही आगे बढ़ेगी वहां पर आप देख सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट लगभग 2350 करोड़ के फैसिलिटेट होंगे इंडियन इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग स्पेस में और काफ़ी इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट होंगी। तो आईटी हार्डवेयर की बात करें तो इंडिया की डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन लगभग 5 टू 12 परसेंट से 16 से 35 परसेंट तक हो सकती है अगले नेक्स्ट चार साल में। तो यहाँ पर बड़ी ग्रोथ का अनुमान है एंड रेवेन्यू भी हमने देखा कि काफ़ी ज़्यादा आ सकता है। तो DIXON TECHNOLOGIES के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से रिजल्ट क्या आता है फिलहाल आईटी हार्डवेयर पीएलआई स्कीम का। एंड हाल ही में लास्ट वीक एक और न्यूज़ आई कि DIXON TECHNOLOGIES लगभग 600 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रहा है एक नई कैपेसिटी बनाने के लिए, ताकि वहाँ पर mobile devices, laptop and tablets, telecom equipments and LED components जो डिमांड है अभी डोमेस्टिक एंड ग्लोबल मार्केट की, उनको केटर करने के लिए। तो यहाँ देख सकते हैं बिजनेस एक्सपेंशन जारी है। एंड यही सब प्रोडक्ट्स की हम बात कर रहे थे आईटी हार्डवेयर्स में। तो कंपनी फुल फ्लेजेड आगे लगी हुई है अपने बिजनेस को बढ़ाने में, जहां पर IT hardware and electronic components एक मेजर बूम हो सकता है इस कंपनी के लिए। यहाँ पर हमने देखा कि फिलहाल लेटेस्ट क्या खबरें आ रही हैं, कंपनी का ओवरऑल रेवेन्यू ब्रेकअप कैसा है एंड आगे किन बातों पर ध्यान रखना चाहिए। चलिए चार्ट्स पर चलते हैं कि इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या हैं। देखिए सबसे पहले तो आप देख सकते हैं कि कुछ स्टॉक साइडवेज चलते हैं, कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस लेकर चलते हैं, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक तरीके के ट्रेंडिंग मार्केट है। तो ट्रेंडिंग मार्केट के हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं काफ़ी बार, पर फिर से हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर कि आप ट्रेलिंग मैकेनिज्म लगाइए। देख सकते हैं आप जब भी एक तरीके की तेजी आती है तो प्रीवियस डे बॉटम ब्रेक नहीं होता है। एंड यहाँ से इस तरीके में हमने देखा 1085 से स्टॉक जब 1500 गया था। एंड अगेन रिपीट कर रहा हूँ, ये एडजस्टेड प्राइस है, तो आप स्प्लिट से पहले प्राइसेस हमने अलग देखे होंगे। तो यहाँ पर 21 E M A and 50 E M A cluster बन गया था। एंड स्टॉक स्प्लिट के बाद आप देख सकते हैं थोड़ी गिरावट जरूर आई थी लगभग 3300 तक, एंड वहां से स्टॉक फिर से 4000 के प्राइस के ऊपर चला गया था। तो इंपॉर्टेंट लेवल अगर आप देखें नीचे तो लगभग ये है 3370 से आप लगभग 3400 के लेवल, तो 3300 से 3400 की रेंज आप पकड़ के चल सकते हैं, क्योंकि पहले रेजिस्टेंस थी, यहाँ से रेजिस्टेंस आकर गिरा था स्टॉक, अगेन ऊपर गया एंड स्टॉक स्प्लिट होने के बाद देख सकते हैं यहीं से रेजिस्टेंस लिया और वहां से आप डेट देखें तो 25 मार्च से लगभग 19 अप्रैल, तो एक महीने के ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक ने इसको सपोर्ट बनाया, जहां पर छोटी जंप्स मिलती थी एंड हाल ही में एक तेजी शुरू की है स्टॉक ने। तो फिलहाल फिर से करेक्शन है, पर लॉन्ग टर्म ट्रेंड देखिए आप फिलहाल इंटैक्ट है। एंड ट्रेंड लाइन की बात करें तो आप देखिए ये ट्रेंड लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कंपनी के लिए। अब यही ट्रेंड लाइन क्यों, ये ट्रेंड लाइन या फिर ये ट्रेंड लाइन क्यों नहीं, तो आप यहाँ देख सकते हैं अगर आप इस ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करें एंड इसको कॉपी करके दोबारा ऊपर के लेवल्स पर पेस्ट करें तो क्या बन जाता है, यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं एक तरीके का चैनल बनता दिखाई दे रहा है। एंड मैं फिर से आपसे बताना चाहता हूँ कि हम लॉग चार्ट यूज करते हैं, अगर नॉर्मल चार्ट में कन्वर्ट करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन्स कहीं नहीं आती, फुल बुलिश मार्केट है। पर लॉग चार्ट से क्या फ़ायदा रहता है, हम हमेशा डिस्कस करते हैं कि 100 से 200 की मूव एंड 1400 से 1500 की मूव, ये सब 100 रुपये की मूव है, पर परसेंटेज वाइज काफ़ी डिफरेंट है। तो इसीलिए लॉग चार्ट एक ईजी तरीका रहता है जहाँ पर आपको असली मूवमेंट का परसेंटेज पता लगता है। तो लॉग चार्ट में हमें दिखाई दे रहा है कि फिलहाल स्टॉक इस ट्रेंड लाइन से सपोर्ट ले रहा है। नॉर्मल चार्ट में आपको नहीं दिखाई देगा, इसलिए आपको अलग अलग पर्सपेक्टिव से स्टॉक्स को देखना चाहिए। एंड लेवल्स फिर भी वही हैं, लेवल्स जो नीचे के हैं वो फिर भी सेम रहते हैं, जहाँ पर स्टॉक ने यहाँ पर एक अच्छा बेस बनाया है एंड फिलहाल तेज़ी दी है, प्रीवियस हाइस के आसपास है। तो आने वाले दिनों में इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है स्टॉक के लिए एक थर्टी सेवन हंड्रेड का। देख सकते हैं आप, पहले यहाँ पे सपोर्ट थे, फिर रेजिस्टेंस बना एंड अगेन ऊपर, तो गिरता गिरता थर्टी सेवन हंड्रेड तक जरूर आ सकता है। वहाँ पर क्या मिलेगा स्टॉक को, आप देख सकते हैं कि वहाँ पर एक तरीके का प्रीवियस सपोर्ट मिलेगा एंड ट्रेंड लाइन सपोर्ट मिलेगा। तो अगर स्टॉक थर्टी सेवन हंड्रेड के आसपास आता है और वहाँ से रिवर्स करता है तो अगेन प्रीवियस हाइस को टेस्ट कर सकता है। एंड ज़्यादा ही बुलिश हुआ तो आप जानते हैं कि ऊपर के लेवल्स आ सकते हैं पैंतालीस सौ से ऊपर के, लेकिन यहाँ पर आप स्टॉप लॉस ज़रूर ध्यान रखिए। ये लेवल ब्रेक होता है तो एक बार दोबारा स्टॉक तैंतीस सौ के आसपास के लेवल्स को टेस्ट कर सकता है, जो प्रीवियस एक अच्छा बॉटम है। तो यहाँ पर हमने कंप्लीट लेवल्स की बात की, अलग-अलग पर्सपेक्टिव से बात की एंड इस स्टॉक में ट्रेलिंग मैकेनिज्म ही इकलौता तरीका है पूरे ट्रेंड को राइट करने का। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो अभी इन्वेस्टिंग के लेवल्स नहीं आए हैं, यहाँ पर डीपर करेक्शन होती है कभी भी मार्केट में एंड स्टॉक में, तब आप स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी DIXON TECHNOLOGIES से रिलेटेड LATEST NEWS and analysis. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।